हेलो यूट्यूब फैमिली, welcome है आपका मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है, क्योंकि वेस्ट चीज़ों का इतना अच्छा यूज़ मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी, जो ये सोचकर हम फेंक देते हैं कि ये तो किसी काम की नहीं है। छोटे छोटे से जो आइडिया होते हैं हमारे घर के, हमारे किचन के काम को आसान बना देती है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर से देखिएगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। ऐसी ही useful tips videos मैं आगे भी आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, जब सिलेंडर ख़त्म हो जाता है तो हम सिलेंडर चेंज करने की सोचते हैं, पर सोचकर ही रह जाते हैं, क्योंकि हमसे ना इस सिलेंडर का जो ढक्कन है ये निकलता नहीं है। कहाँ गलती कर देते हैं, चलिए मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी कि इसे बड़ी ही आसानी से आप खोल सकते हैं। पहले तो जो इसकी पिन्नी की सील लगी हुई है इसको हम निकाल लेंगे फोक की हेल्प से। इससे बड़ी ही आसानी से निकल जाएगा, आपको चाकू की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो बस इस तरह से हमने देखिए ये सील निकाल ली है। अब हम गलती क्या करते हैं, कभी हम धागे को इस तरह से खींचते हैं, कभी दूसरी साइड से, या हम इसको ढक्कन को पकड़ के इस तरह से खींचते हैं। लेकिन कुछ नहीं करना, बड़ी ही आसानी से मिनटों में आपको इसका ढक्कन खोल कर बताऊंगी। तो देखिएगा, मैंने धागा भी नहीं पकड़ा है और बस फोक को मैंने इसके अंदर इस तरह से फंसा दिया है और बस ढक्कन ऊपर से उठा लिया है। है ना कमाल का आइडिया, मिनटों में निकल गया है ना इसका ढक्कन। तो आप भी इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली यूजफुल टिप देख लेते हैं। फ्रेंड्स, ज़्यादातर हम कंफर्ट का यूज़ वूलन वाले कपड़ों में करते हैं और सर्दियों में तो अब ये बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, मैंने पानी में कंफर्ट डाल दिया है। अब मैं जितने भी कपड़े में मुझे इसमें भिगोने हैं वो मैं भिगो लूँगी। और इनको भिगोने के बाद फिर क्या करते हैं, देखिए पानी तो बिल्कुल साफ़ सुथरा ही रहता है लास्ट का, तो हम क्या करते हैं इस पानी को फेंक देते हैं। तो फेंकने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा, इसका इतना अच्छा यूज़ मैं आपको बताऊंगी। ये देखिएगा पानी में अब भी खुशबू बरकरार है। बस इसमें एक ढक्कन आपको लाइजोल डाल देना है और ये तैयार हो गया आपका पोंछा लगाने के लिए। तो देखेगा है ना कमाल का आइडिया, पानी भी वेस्ट नहीं हुआ और इससे दोनों काम भी हो गए, आपके कपड़े भी अच्छे से वॉश हो गए और पोंछा भी आपके घर में इसी पानी से लग जाएगा। तो जब भी आप कंफर्ट का यूज़ करें तो पानी को बिल्कुल भी ना फेंकें, इस तरह से यूज़ में ले सकते हैं। अगली अगली यूजफुल टिप देख लेते हैं फ्रेंड्स। हमारे जो क्लेचर होते हैं ये टूट जाते हैं, हम इनको ये सोचकर फेंक देते हैं कि ये तो ख़राब हो गए हैं। तो आज मैं आपको इनको सही कर कर भी बताऊंगी और इनका बहुत ही अच्छा सा यूज़ भी बताऊंगी। तो मैं आपको दिखा रही थी कि इसकी स्प्रिंग तो बची हुई है, लेकिन जो इसमें पिन लगती है स्प्रिंग में वो खो गई है। तो हम ऐसा क्या यूज़ करें जिससे कि ये हमारा क्लेचर सही हो जाए। तो पहले तो मैंने देखिए स्प्रिंग को इस तरह से इसके ऊपर रख दिया है। अब मैं इसमें सेफ्टी पिन का यूज़ करने वाली हूँ। उस पिन की जगह देखिए इस तरह से हम होल में इस पिन को लगा देंगे।
बहुत ही कमाल का आइडिया है फ्रेंड्स, ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा और बहुत ही अच्छे तरह से ये लॉक हो जाएगा। तो देखिए मैंने पिन को अच्छे से इसमें लॉक कर दिया है और ये देखिए हमारा क्लेचर बिल्कुल सही हो गया है। तो अगर आपका भी क्लेचर टूट गया है तो आप उसको सही कर सकते हैं इस ट्रिक से। तो है ना कमाल का आइडिया, तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। चलिए अब मैं आपको दूसरे क्लेचर के बारे में बताती हूँ। फ्रेंड्स, इस क्लेचर की पिन भी खो गई है और स्प्रिंग भी खो गई है, तो अब हम इसे सही तो नहीं कर सकते, लेकिन इसका बहुत ही अच्छा सा यूज़ हम कर सकते हैं। तो मैं इसका क्या करने वाली हूँ, चलिए आप सबके साथ शेयर करती हूँ। मैंने ले ली है डबल साइडेड टेप और मैं इसको क्लेचर पर यहाँ पर चिपका लूंगी। इस साइड में दोनों क्लेचर पर मैं इसी तरह से चिपका लूंगी। इस ट्रिक को देखने के बाद आप टूटा हुआ क्लेचर कभी नहीं फेंकेंगे, आप इसी को इसी यूज में लेंगे जैसे कि मैं आपको बता रही हूँ। बहुत ही कमाल का है। तो देखिए मैं किचन में आ गई हूँ और अब मैंने इसे दीवार पर चिपका दिया है। फ्रेंड्स, हमारे घर के जो छोटे मोटे आइटम होते हैं वो हमें मिलते नहीं हैं जल्दी से, जब हम काम करने लग जाते हैं तो आप उनको छोटे मोटे आइटम को आप इस पर टांग सकते हैं। कोई भी रुमाल हो या फिर कोई भी ऐसी चीज़ हो जिसको आप डेली यूज़ में लेते हैं, जैसे कि ये मिनी कद्दूकस, ये मिलता नहीं है जल्दी से, तो आप इनको यहाँ पर हैंग कर सकते हैं। तो है ना कमाल का आइडिया, टूटा हुआ क्लेचर भी हमारा इतना यूज में आ जाएगा, हमने सोचा भी नहीं था। तो आप भी इसको जरूर से ट्राई कीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, अगली यूजफुल टिप देख लेते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह की छन्नी जब टूट जाती है तो हम ये सोचकर फेंक देते हैं ये अब किसी काम की नहीं है। तो देखिएगा फ्रेंड्स, मैं इसका बहुत ही अच्छा सा यूज लेने वाली हूँ। तो आप बहुत ही अच्छा स्टैंड मैं इसका बनाने वाली हूँ, लेकिन किस चीज़ का, चलिए आप सबके साथ शेयर करती हूँ। बहुत ही यूजफुल है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा आप भी। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, मैं बनाने वाली हूँ इसको चम्मच स्टैंड। जी हाँ फ्रेंड्स, हमारे घर में चम्मच बहुत सारी हो जाती हैं, लेकिन जब हम इनको ढूंढते हैं ये टाइम से मिलती नहीं है। तो हम क्या करें, इसको चम्मच स्टैंड बना सकते हैं। इसमें काफ़ी सारी चम्मच आ जाएंगी। तो देखिएगा आप जितनी भी चाहें आप इसमें चम्मच डाल सकते हैं। तो है ना कमाल का आइडिया, आपकी चम्मच भी नहीं खोएंगी और सारी चम्मच आपके इस चमचे में आ जाएगी। आप इसको अच्छे से हैंग कर दीजिएगा। तो देखिए बहुत ही अच्छा सा चम्मच स्टैंड बनकर तैयार हो गया है। तो आप भी इस तरह से ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अगली यूजफुल टिप देख लेते हैं। हमारे घर में जो मेडिसिन होती है एक टाइम के बाद ये एक्सपायर हो जाती हैं और हम इनको फेंक देते हैं, लेकिन इनको भी फेंकने की गलती ना करें। इसका बहुत ही अच्छा सा यूज़ मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। अब आप सोच रहे होंगे कि एक्सपायर मेडिसिन का क्या यूज़ होगा, तो चलिए आप सबके साथ शेयर करती हूँ। तो देखिए मैंने हाथ में जितनी मुझे टैबलेट चाहिए थी मैंने निकाल ली है। अब मैं इनको पाउडर बना लूँगी। आप किसी भी चीज़ से इसको पाउडर बना सकते हैं या फिर आप इसको पानी में ऐसे ही डाल दीजिएगा, ये घुल जाएगी। तो देखिए मैंने आपको दिखाना था जल्दी से, तो मैंने इसका पाउडर बना लिया है। तो मैंने इनको बाउल में डाल दिया है सारी टैबलेट को पाउडर बनाकर। अब मैं इसमें ऐड करूंगी एक ढक्कन सिरका, विनेगर।
बहुत ही कमाल का सोल्यूशन बनने वाला है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ये देखिएगा मैंने डाल दिया। अब मैं फ्रेगनेंस के लिए इसमें डालूंगी थोड़ा सा कंफर्ट, आधा ढक्कन के करीब मैंने इसमें डाल दिया है। अब बस अब मैं इसमें एक गिलास के करीब या आधा गिलास के करीब इसमें पानी ऐड कर दूंगी। तो ये देखिएगा फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा सा सोल्यूशन बनकर तैयार हो गया है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैं इसका करने क्या वाली हूँ। फ्रेंड्स, हमारे जो किचन की सिंक होती है ना, वैसे तो ये क्लीन होती है, लेकिन अंदर जो पाइप होता है ना, यहाँ बहुत ही ज़्यादा गंदगी हो जाती है और इसमें एक बैड स्मेल आती है। लेकिन आप रात को ना ये काम कर कर ज़रूर से सोइएगा। जब भी आप सारा अच्छे से क्लीन कर लें सिंक को, बर्तन वर्तन धो लें, तो रात को जब सोने से पहले आप इस तरह से बनाकर ये सोल्यूशन इसमें डाल दीजिएगा। जितने भी इसमें जर्म्स होंगे, जितने भी कीटाणु होंगे, वो सब इसमें से मर जाएंगे और इसमें से बैड स्मेल बिल्कुल भी नहीं आने वाली है। तो जब भी आपको लगे कि इसमें से ज़्यादा स्मेल आने लगी है तो आप इसको ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ ये सारी टिप्स आपको पसंद आई होगी। कौन सी टिप्स आपको ज़्यादा बेहतर लगी कमेंट बॉक्स में मेरे से ज़रूर शेयर कीजिएगा। और फिर से यही बोलूँगी, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस मैं आप सबके साथ शेयर करती रहती हूँ। और अपनी फ्रेंड और फैमिली के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हेल्प मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye friends.